नमस्कार मित्रों, मैं doctor Chintan Pathak, advocate cyber security consultant, lockdown day 18। आज का जो सेशन है वो मेरे उन व्यापारी बंधुओं के लिए है जिनकी वजह से हमारी इकोनॉमी चलती है। मित्रों, आज सुबह का किस्सा जो है वो मैं खास आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि लास्ट सत्रह दिन से कई सारी चीज़ें रुकी हुई है और फिज़िकल वर्ल्ड के अंदर यानी कहीं जगह पे हम फिज़िकली जा नहीं सकते ड्यू टू द लॉकडाउन। तो इन परिस्थितियों का फ़ायदा कैसे साइबर फ्रॉडस्टर यानी साइबर क्रिमिनल्स ले रहे हैं, उसका एक आज का किस्सा है। एक हमारे क्लाइंट है व्यापारी, उनका एक कुरियर आया था और कुरियर कितने टाइम से उनका एक जगह पे आ, पड़ा हुआ था कुरियर कंपनी के पास। वो जब कुरियर कंपनी से बात करने के लिए उसका नंबर गूगल के ऊपर सर्च करते हैं तो उनको जो गूगल के ऊपर नंबर दिखता है वो नंबर पे वो जाके कॉल करते हैं। कॉल करने के बाद कुरियर कंपनी के जो भी ऑथोराइज पर्सन है उनके साथ उनकी बातचीत होती है। कुरियर कंपनी वाले उनको जड़ाते हैं कि सर आप एक काम करिए, आप हम आपको एक लिंक भेज रहे हैं, वो लिंक पे हमारे एक नॉमिनल चार्ज है फाइव रुपीज़ का, वो पे कर दीजिए और उसके बाद हम आपका जो कुरियर है वो रिलीज़ कर देंगे। वो बंदे जो है वो उनकी लिंक को क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद वो पाँच रुपये वहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं और वो क्या पाते हैं, विद इन अ फ्यू मिनट्स उनके खाते से one lakh two thousand rupees transfer हो जाते हैं, यानी कि अलग अलग जगह पे वो चले जाते हैं। Now this is a one kind of trap जो होता है, उसमें क्या चीज़ें हमें समझनी चाहिए। एज अ बिजनेस पर्सन आपको ये ध्यान में रखना है कि पहली बात है कि आपको गूगल पे जो भी आपको कस्टमर केयर नंबर मिलता है वो सही है, ये हम लोग मान नहीं सकते। क्यों? क्योंकि सेवेंटी परसेंट इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है इररिलेवेंट जो गूगल के ऊपर होती है, यानी वो सारी चीज़ें सही मान के अगर हम चलते हैं तो ये ट्रैप में हम लोग ईजिली आ सकते हैं। जो ये काम हुआ उसमें यही हुआ था जिसमें उन्होंने जो बंदा उनसे बात की थी, जो इन्फॉर्मेशन शेयर की थी, वो कंपनी का बंदा है, यानी कि कुरियर कंपनी का आदमी है, उस तरह से उन्होंने सारी अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर की थी। क्या दूसरी चीज़ें हुई थी, तो जैसे पाँच रुपये उन्होंने ट्रांसफ़र किए वैसे उन्होंने अपना डेबिट कार्ड नंबर लिखा, उन्होंने अपना सीवीवी नंबर लिखा और उसके बाद वो पैसे ट्रांसफ़र हुए। जो लिंक उनके पास क्लिक करवाई गई थी वो लिंक उनके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल होते ही उनके स्क्रीन को पूरी कैप्चर कर रही थी, उनके स्क्रीन की एक्टिविटी को मॉनिटर कर रही थी और उनके फ़ोन का कंट्रोल जो बंदा था उसके पास वो चला जाता है और इससे उनका जो ओटीपी था वो ओटीपी भी उनको ईजिली वहाँ पे मिल गया था। जैसे ही ओटीपी मिला विद इन अ फ्यू मिनट्स उनके एक लाख दो हज़ार रुपये अकाउंट से कट गए with the different transaction. Now this is all happening right now due to the प्रॉपर अवेयरनेस नहीं होती है, प्रॉपर अवेयरनेस नहीं होने की वजह से ये सारी चीज़ें हो रही है, उसका फ़ायदा साइबर क्रिमिनल्स ले रहे हैं। तो मेरी आप सभी व्यापारी बंधुओं से, मेरे सारे मित्रों से ये नम्र गुजारिश है कि कोई भी अगर आपसे, अगर आपको कोई भी चीज़ अपनी अगर आपको पूछनी जाननी है तो मेहरबानी करके गूगल के ऊपर जाके उसको सर्च मत कीजिए। जो भी कंपनी है वो कंपनी की ऑथोराइज वेबसाइट और उनकी जो कोई एप्लीकेशन है या उनका कोई ऑथोराइज बंदा है उनको डायरेक्टली बात बात कीजिए। और जो वेबसाइट है उनके ऊपर जो कॉन्टैक्ट है उसमें जो डिटेल होती है, यानी कि उसमें जो कंपनी के नंबर होते हैं जो उनके ऊपर ही मैं आप डील कीजिए, या उनका ईमेल एड्रेस, तो ईमेल एड्रेस के ऊपर पहले उनसे एक बार कम्युनिकेट कीजिए, डायरेक्टली किसी से बात ना कीजिए, वरना आप इस तरह से विक्टिम हो सकते हैं। तो once again stay safe in this corona crisis. हमारी इकोनॉमी को बचाए रखने के लिए आप सभी का योगदान बहुत बड़ा है और वो बहुत ज़रूरी है। आप सभी अच्छे रहे। हम सभी लोग को यही चीज़ करनी है कि जो भी हमारे पास बेस्ट अवेयरनेस है वो हम लोग अपने आजू बाजू हमारे साथ जो भी कनेक्टेड है उन लोगों को भी अवेयरनेस हम लोग दे कि जिससे वो भी विक्टिम ना बने। मित्रों, मैं हमेशा कहता हूँ, don't be a victim, be a responsible digital citizen. और आज वापस हमारे जो हमारे लिए फील्ड के ऊपर काम कर रहे हैं वैसे सारे पुलिसकर्मी, सारे सफाई कामदार, सारे डॉक्टर्स, सारे नर्सेज, एनजीओ के बंदे, बैंकर्स, मीडिया स्टाफ, पॉलिटिशियंस, वो सभी का स्वास्थ्य अच्छा रहे और उनके परिवार का स्वास्थ्य अच्छा अच्छा रहे, वैसे हम प्रभु से प्रार्थना करें। And please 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 stay at your home, please follow the rules of the government, please stay safe. जय हिंद, वंदे मातरम।